कितनी गर्मी हो रही है, अड़ोस पड़ोस में यहाँ वहाँ भोजन भी नहीं मिल रहा। अब मुझे भोजन ढूँढने के लिए यहाँ से दूर जाना पड़ेगा।
तभी कालू कौवे को बुलबुल दिखती है, जो कि ठंडी ठंडी आइसक्रीम खा रही थी।
अरे वाह, इतनी गर्मी में बुलबुल ठंडी ठंडी आइसक्रीम खा रही है। बुलबुल की ये ठंडी आइसक्रीम तो मैं खा कर ही रहूँगा।
कालू कौवा बुलबुल के पास जाता है और उसके हाथ से उसकी आइसक्रीम छीन लेता है।
दुष्ट कौवे, मेरी आइसक्रीम छीनने की हिम्मत कैसे हुई? मैं छोड़ूँगी नहीं तुम्हें। पक्षियों पक्षियों जल्दी आओ यहाँ पर। देखो, इस चोर कालू कौवे ने मेरी आइसक्रीम मुझसे छीन ली।
बुलबुल की तेज आवाज़ सुनकर सारे पक्षी वहाँ पर आ जाते हैं।
अच्छा, तो इस चोर कालू कौवे ने हमारी बुलबुल को परेशान किया है। चलो पक्षियों, इस कालू कौवे को आइसक्रीम खाने का असल मजा चखाते हैं।
सारे पक्षी मिलकर कालू कौवे की खूब पिटाई लगाते हैं। कालू कौवा तो जैसे कैसे बचकर वहाँ से भाग निकलता है।
उफ, आज तो बाल बाल बच गया, वरना वे पक्षी बहुत मारते मुझे।
कालू कौवे को पक्षियों पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। वे पक्षियों से अपना बदला लेना चाहता था।
काश मेरे पास बहुत ताकत होती तो मैं बताता इन सारे पक्षियों को कि कालू कौवे से पंगा लेने का क्या अंजाम होता है। ओए कौवे, तुम तो पक्षियों से बहुत परेशान लगते हो। लगता है पक्षियों ने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है। चली जाओ, चली जाओ यहाँ से बाजू चील, मुझे किसी से बात नहीं करनी। <laughs> लगता है पक्षियों ने आज तुम्हारी ठीक ठाक पिटाई लगाई है, तभी इतने गुस्से में हो तुम। मैं उन पक्षियों को छोड़ूँगा नहीं, बदला लेकर रहूँगा सबसे मैं। कौवे, मेरा एक दोस्त था जिसे उन जालिम पक्षियों ने बुरी तरह से मार दिया। मैं तब से ही अपने दोस्त का बदला लेना चाहती हूँ। हाँ, अगर तुम चाहो तो मुझसे दोस्ती कर सकते हो, मैं तुम्हारा पूरा पूरा साथ दूँगी। तुम पक्षियों के साथ जो चाहो कर सकते हो फिर। परंतु बाजू चील, तुम भला मेरी मदद क्यों करोगी भाई? जब से उन पक्षियों ने मेरे दोस्त को मारा है, मुझे उन पक्षियों से बदला लेना है। और मैं जान गई हूँ कि अगर तुम्हें मेरी ताकत मिल जाए तो तुम उन पक्षियों से अच्छा बदला ले सकते हो।
ये बात सुनकर कालू कौवा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है।
ठीक है, ठीक है बाजू चील, आज से तुम मेरी पक्की वाली दोस्त हो।
आज से ही फिर बाजू चील और कालू कौवे के बीच अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है। अगले दिन कालू कौवा बाजू चील के साथ मीनू चिड़िया के घर के पास जाता है और मीनू चिड़िया के घर को उछल उछल कर तोड़ देता है।
हाय रे कालू कौवे, ये तुमने क्या कर दिया? मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं, अभी बताती हूँ तुम्हें।
मीनू चिड़िया एक डंडा लेकर कालू कौवे को मारने आगे बढ़ती है। तभी अचानक वहाँ पर बाजू चील आ जाती है।
ना ना चिड़िया, हाथ भी ना लगाना मेरे दोस्त कौवे को, वरना तुम्हारा हाथ तोड़ दूँगी। चलो भाग जाओ यहाँ से। अच्छा ओ डरपोक कालू कौवे, अब तुम इस चील का सहारा लोगे। चलो चलो भागो, आइंदा मेरे रास्ते में ना आना तुम।
कालू कौवा बाजू चील के जोर पर इतरा रहा था, वे वहाँ से चला जाता है। फिर दूसरे दिन भी कालू कौवा कबूतर के खेत में जाता है।
यहाँ पर क्यों आए हो कालू कौवे? लगता है हमारी मार भूल गए हो तुम। ओए, अब पुराना वाला कालू कौवा ना समझना मुझे कबूतर। मेरे साथ मेरी प्यारी दोस्त बाजू चील है। अगर तुमने मुझे नुकसान पहुंचाना चाहा तो बाजू चील तुम्हें कच्चा चबा जाएगी। मुझे पता ही था तुम अकेले तो कुछ कर नहीं सकते, दूसरों का सहारा लेना। चलो कालू कौवे जाओ यहाँ से, मुझे मेरे खेत में काम करने दो। ये खेत बचेगा तभी तो तुम कोई काम करोगे ना कबूतर। अब देखो मैं क्या करता हूँ।
तभी कालू कौवा पेट्रोल लाता है, पूरे खेत में पेट्रोल डालकर वे आग लगा देता है।
अरे ये क्या कर दिया तुमने, मेरे खेत में आग लगा दी। दुष्ट कौवे, तुझे तो मैं छोड़ूँगा नहीं। ओए कबूतर, हाथ भी ना लगाना मेरे दोस्त को, अभी तो खेत जला है, कल मैं तेरा पूरा घर जला दूँगी।
कालू कौवा कबूतर के खेत को जलाकर बाजू चील के साथ वहाँ से चला जाता है। कबूतर तो बेचारा अपना सर पकड़कर बैठ जाता है, उसका तो काफी भारी नुकसान हो गया था। इसी तरह कालू कौवा बाजू चील का सहारा लेकर तोते को भी बहुत परेशान करता है, उसे बिला वजह बहुत मारता है। अब तो सारे पक्षी बाजू चील की वजह से कालू कौवे से काफी डरने लगे थे।
अब तो मैं कहीं से भी गुजरता हूँ, पक्षी मुझे देखकर भाग जाते हैं। वाह रे कालू, तेरा डर बैठ गया है पक्षियों के दिलों में। मैं तो चाहता भी यही था। अरे वाह कालू जी, पक्षियों को डरा डरा कर कितना सारा भोजन जमा कर लिया आपने। बाजू चील ने तो आपकी किस्मत ही खोल दी। क्या बाजू चील, रानी अब बस भी करो, ये सब तुम्हारे पति कालू कौवे ने किया है। बाजू चील तो बस मूर्ति की तरह खड़ी रहती है, पक्षियों को तो मजा मैं चखाता हूँ। ओ कालू जी, ज्यादा झूठ ना बोलो, पक्षी क्या आपसे तो कोई बच्चा भी ना डरे। सारे पक्षी बाजू चील की वजह से ही आपसे डर कर भाग जाते हैं। कहा है ना रानी, बाजू चील मेरे सामने कुछ भी नहीं है। देखना एक वक्त आएगा जब मैं भी उसे पक्षियों की तरह डराकर जंगल से बाहर निकाल दूँगा और फिर बस पूरे जंगल में पक्षी सिर्फ मुझसे ही डरेंगे।
कालू कौवा घर में बैठा रानी कौवे के सामने होशियारियां मार रहा था। ये बात खिड़की से बाजू चील सुन लेती है।
मैंने इसकी इतनी मदद की, इसे अपना दोस्त समझा और ये मुझे जंगल से निकालने का सोच रहा है। अब तो मैं इसे बताऊंगी कि बाजू चील है कौन।
अगले दिन कालू कौवा बाजू चील के साथ बुलबुल की बेटी को पकड़ लेता है। जंगल के सब पक्षी भी वहां पर जमा हो जाते हैं।
मेरी बेटी, मेरी बेटी को छोड़ दो, कालू कौवे छोड़ो इसे। तुम्हारी बेटी को तो कढ़ाई के गरम गरम तेल में डालकर तलूंगा और बाजू चील इससे मजे से खाएगी। कालू कौवे, ये जुल्म ना करो, छोटी सी बच्ची है, छोड़ दो इसे तुम।
तभी बाजू चील को कालू कौवे की वही सारी बातें याद आने लगती हैं।
कहाँ है ना रानी?
कहाँ है ना रानी?
बाजू चील मेरे सामने कुछ भी नहीं है।
बाजू चील मेरे सामने कुछ भी नहीं है।
देखना, एक वक्त आएगा जब मैं भी उसे पक्षियों की तरह डराकर जंगल से निकाल दूंगा।
देखना, एक वक्त आएगा जब मैं भी उसे पक्षियों की तरह डराकर जंगल से निकाल दूंगा।
पक्षियों, आज से मैं इस कौवे की दोस्त नहीं हूँ। इस कौवे के साथ जो करना है करो तुम सब।
ये बोलकर बाजू चील वहां से चली जाती है।
अरे अरे बाजू चील, रुको रुको तो जरा। क्यों कालू कौवे, क्या अभी भी मेरी बेटी को नहीं छोड़ोगे? छोड़ूंगा ना, बिल्कुल छोड़ूंगा। बुलबुल, मैं तो मजाक कर रहा था, मैं भला तुम्हारी बेटी को नुकसान कैसे पहुंचा सकता हूँ?
बाजू चील के जाने से कालू कौवे का सारा भरम टूट गया था और वे बिल्कुल अकेला हो गया था।
पक्षियों, इस कालू कौवे को छोड़ूंगा नहीं मैं, इसने मेरी सालों की मेहनत जाया की है। मैं भी नहीं छोड़ूंगा, इसने बाजू चील का सहारा लेकर मुझे बहुत बुरा मारा।
सारे पक्षी गुस्से में कालू कौवे पर हमला करते हैं और आज तो कालू कौवे को बहुत बुरी तरह से मारते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आप सबको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ओ रानी, ये क्या, कहाँ जा रही हो सामान बांधकर? कालू जी, भाई का फोन आया था, भाभी ने भाई का जीना हराम करके रखा है। जा रही हूँ भाभी की खबर लेने, पूरा एक महीना रुक कर आऊंगी। बताती हूँ भाभी को कि मैं क्या चीज हूँ। एक महीना रुकने जा रही हो रानी? ओ यार, मैं तुम्हारे बिना कैसे रहूंगा? बस ना कालू जी, एक महीने के लिए ही तो जा रही हूँ, आ जाऊंगी मैं वापस, आप मेरी चिंता ना करना। अच्छा ठीक है, चली जाओ, पर रानी मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी। हाँ, पर कालू जी, भाभी को सीधा करके मैं फौरन वापस आ जाऊंगी।
रानी कौवी अपना सामान बांधकर दूसरे जंगल अपने भाई के घर चली जाती है। रानी कौवी के जाते ही कालू कौवा तो बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है।
क्या बात है कालू कौवे, तुम और उदास, ऐसा कैसे हो सकता है? बताओ मुझे क्या बात है? क्या बताऊं मीनू चिड़िया, रानी एक महीने के लिए अपने भाई के घर पर रुकने के लिए चली गई है। मैं बहुत ज्यादा उदास हो गया हूँ। अरे वाह कालू कौवे, तुम तो बहुत ही अच्छे पति हो। वैसे अगर तुम्हें रानी कौवे की इतनी याद आ ही रही है तो तुम भी चले जाओ ना उसके भाई के घर पर।
इतना कहकर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है। दूसरे दिन जंगल में एक सुंदर सी कौवी आती है, जिसने अपने गले में बहुत ही महंगा सोने का हार पहना हुआ था। कालू कौवा भी अपने घर से बाहर बैठा था, तभी उसकी नज़र उस सुंदर सी कौवी पर जाती है।
कौवी जी, आप कौन हो? इससे पहले तो मैंने आपको कभी भी इस जंगल में नहीं देखा। मेरा नाम सोनी कौवी है। मैं दूसरे जंगल में रहती थी, पर एक दिन मेरे घर में आग लग गई, जिस कारण मेरे माता-पिता, मेरे भाई भाभी सबका देहांत हो गया। मैं बिल्कुल अकेली रह गई। ओ हो हो हो, बहुत अफसोस हुआ सुनकर ये तो।
कालू कौवे की नज़र सोनी कौवी के सोने के हार पर पड़ती है।
वाह भाई, इस कौवी ने गले में कितना महंगा सोने का हार पहना है, दिखने में भी काफी अमीर लग रही है। सोनी कौवी जी, आप परेशान ना हो, मैं दिल का बहुत अच्छा हूँ। आप चाहो तो मुझे अपना दोस्त भी बना सकती हो। वाह, इस जंगल में आते ही मुझे एक दोस्त भी मिल गया। चलो जी, मैं आपकी मदद करता हूँ। कौवे जी, यहाँ पास में ही मैंने अपना घर खरीदा है, चलें मैं आपको दिखाती हूँ।
सोनी कौवी अपने आलीशान से घर में कालू कौवे को लेकर आती है।
अरे वाह, मैंने सही सोचा था, सोनी कौवी तो सचमुच की इतनी ज्यादा अमीर निकली। हमारे जंगल में कितना आलीशान घर खरीद लिया इसने। कौवे जी, क्या सोच रहे हैं आप? सोनी कौवी जी, लगता है आपके माता-पिता बहुत अमीर होंगे, तभी तो आप भी इतनी ज्यादा अमीर हो। हाँ हाँ, मेरे बाबा जंगल के मुखिया थे, पर अब मेरा परिवार मुझे छोड़कर चला गया, इसीलिए उनका जो भी था वो अब सब मेरा हो गया है। मैं चाहती हूँ अब कि मुझे कोई अच्छा सा कौवा मिल जाए, जिससे मैं शादी करके अपना आगे का जीवन बहुत पुरसुकून गुजारूं।
ये सब कुछ देखकर कालू कौवे के मन में लालसा आ जाती है। रात हो रही थी, कालू कौवा बस उसी सोनी कौवी के बारे में सोच रहा था।
अगर किसी तरह मैंने उस सोनी कौवी को बेवकूफ बनाकर उससे शादी कर ली तो उसका सारा कुछ मेरा हो जाएगा और मैं भी बहुत ज्यादा अमीर हो जाऊंगा। फिर मैं उस कौवी को लूट कर उसे छोड़ दूंगा और जंगल से दूर भाग जाऊंगा। हाँ हाँ, ये ठीक रहेगा। अमीर होने का अच्छा शॉर्टकट मिल गया है। अभी रानी भी नहीं है, मैं आराम से सोनी कौवी को अपने जाल में फंसा सकता हूँ।
सुबह होते ही कालू कौवा सोनी कौवी के लिए स्वादिष्ट नाश्ता लेकर आता है।
कौवे जी, आप कितने अच्छे हो, आपको मेरी कितनी परवाह है।
दोनों मिलकर फिर एक साथ वे नाश्ता करते हैं। दोस्ती होने के बाद तो अब वे दोनों सारा सारा दिन पूरे जंगल में घूमते ही रहते थे। फिर ऐसे ही दो हफ़्ते गुजर जाते हैं। सोनी कौवी बहुत ज़्यादा मासूम थी। वे कालू कौवे को अपना सच्चा दोस्त समझती थी।
मैं तो एक महीने से पहले ही जंगल में वापस आ गई। कालू जी मुझे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे। बेचारे मेरे जाने के बाद कितने उदास हो गए होंगे। अब घर जाते ही सबसे पहले कालू जी को अपने हाथ से स्वादिष्ट भोजन बनाकर खिलाऊँगी।
रानी कौवी अपने घर में आती है, पर घर में तो कालू कौवा होता ही नहीं। रानी कौवी फिर कालू कौवे को ढूँढने के लिए जंगल में निकल जाती है। तभी एक जगह पर उसे कालू कौवा बैठा हुआ नज़र आ जाता है।
अरे, ये कालू जी किस कवि के साथ बातें कर रहे हैं? सोनी, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा, तुम इतनी ज़्यादा अच्छी हो। और एक मेरी पत्नी थी जो हर समय मुझसे लड़ती ही रहती थी। पता है, उसे तो भोजन बनाना भी नहीं आता था। जब देखो जला भुना भोजन बनाकर ले आती थी। क्या कवि जी आपकी पत्नी भी है? पत्नी है नहीं थी, मैंने उस कामचोर बदसूरत कवि को छोड़ दिया। मैं तो अब तुम जैसी सुशील कवि से शादी करना चाहता हूँ। हाय रे, ये कालू जी क्या कह रहे हैं? मुझसे तो हमेशा मीठी मीठी बातें करते थे। सोनी कवि, क्या आप मुझसे शादी करोगी?
ये बात सुनकर सोनी कौवी शर्मा जाती है। कालू कौवा तो बेचारी सोनी कौवी को अपने जाल में फंसाने में लगा हुआ था।
आने दो कालू जी को, मेरे होते हुए तो मुझसे मीठी मीठी बातें करते थे और मेरे जाते ही किसी दूसरी कवि को फंसा लिया। आज नहीं छोड़ूँगी, आज उनकी खबर लूँगी अच्छे से।
थोड़ी देर में कालू कौवा जैसे ही अपने घर में आता है तो रानी कौवी तो कालू कौवे पर डंडों की बरसात कर देती है।
हाँ रानी रानी क्यों मार रही हो? क्यों मार रही हो मुझे? दुष्ट कौवे, धोखेबाज, मेरे जाते ही किसी दूसरी कौवी को फंसा लिया। आज तो नहीं छोड़ूँगी। अरे अरे रानी, तुम गलत समझ रही हो। मारना तो बंद करो, मैं तुम्हें सब बताता हूँ।
रानी कौवी फिर कालू कौवे की बात सुनती है। कालू कौवा सारी बात बताता है।
रानी, माँ कसम, मैं सोनी कौवी को बिल्कुल पसंद नहीं करता। मैं तो उसके पैसों और उसके गहनों की वजह से उससे शादी करना चाहता हूँ। जैसे ही मेरी उससे शादी हो जाएगी तो मैं उसे लूट लूँगा और हम दोनों लूट कर यहाँ से कहीं दूर भाग जाएँगे। इतनी ज़्यादा अमीर है वे कवि। कालू जी ठीक है, आप जल्दी से उससे शादी कर लो। हम दोनों उससे लूट कर अपने आगे का जीवन बहुत सुकून से गुजारेंगे।
खिड़की पर खड़ी सोनी कौवी उन दोनों की सारी बातें सुन रही थी।
मेरे साथ इतना बड़ा धोखा, मैं तो कौवे जी के लिए सोने की घड़ी बनवाने वाली थी, पर अब मैं जान गई ये लालची कौवा मुझसे लालच से शादी कर रहा है। इसे तो मैं छोड़ूँगी नहीं, इसकी सारी लालच अब मैं निकालती हूँ।
सोनी कौवी की उल्लुओं के गैंग से अच्छी दोस्ती थी। वे ये सारी बात जाकर उन उल्लुओं को बताती है।
क्या हमारी बहन के साथ इतना बड़ा फ्रॉड? उस कौवे को तो छोड़ेंगे नहीं, उसकी हड्डियाँ पसलियाँ तोड़ देंगे।
वे उल्लुओं के गैंग गुस्से में कालू कौवे के घर की तरफ चली जाती है।
मारो इस दुष्ट कौवे को, इसने मुझे बेवकूफ बनाया, मुझसे शादी करके मुझे लूटना चाहता है ये।
बस फिर क्या, सारे उल्लू हल्ला बोल देते हैं और सब मिलकर कालू कौवे को बुरी तरह से मारने लगते हैं। इसीलिए तो कहते हैं लालच बुरी बला है।
मेरा प्यारा गधा मेरे सारे काम अच्छे से कर देता है।
मीनू चिड़िया अपने गधे से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी।
मानो चिड़े, मैं कोमल चिड़िया के घर जा रही हूँ और हाँ, मैंने गधे को भोजन नहीं दिया, तुम याद से गधे को भोजन दे देना, मैं भूखा नहीं रहना चाहिए। अच्छा ठीक है मम्मा, आप चिंता ना करो, मैं भोजन दे दूंगा उसे।
मीनू चिड़िया फिर कोमल चिड़िया के घर चली जाती है।
अरे बाप रे, कितना ज्यादा थक गया आज मैं खेल खेल के। चलो थोड़ी देर आराम कर लेता हूँ, फिर उठ के गधे को घास दे दूंगा।
मानो चिड़ा ये सोच के आराम से सो जाता है। आज तो वे काफी ज्यादा थक गया था और समय का पता ही नहीं चलता। वे तो काफी लंबा सो गया था। वहीं बेचारा गधा बहुत ज्यादा ही भूखा था। वे गधा भूख से यहाँ वहाँ जाने की कोशिश कर रहा था। तभी अचानक वे रस्सी तोड़ देता है और वे गधा आजाद हो जाता है। बस फिर क्या था, भूख के कारण वे गधा घास ढूंढने निकल जाता है। वहीं उसी जंगल में एक कालू कौवा भी रहता था जो कि बहुत ज्यादा गुस्से वाला था। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है।
तुम्हारे हाथ टूट गए हैं क्या बुलबुल, जो तुमसे काम नहीं हो रहा? जल्दी जल्दी काम करो, वरना तुम्हारी पगार से आधे पैसे काट लूंगा।
कालू कौवा बड़ा पत्थर दिल था, किसी पर भी रहम नहीं करता था।
कालू जी ये लो भोजन, इतना गुस्सा ना किया करो, वरना और भी ज्यादा काले हो जाओगे। तुम्हें क्या पता, इन गरीब पक्षियों को ऐसे ही बेइज्जत करते रहना चाहिए ताकि ये हमारे सर पर न चढ़ जाएं।
तभी बस मीनू चिड़िया का वे गधा कालू कौवे के खेत में आ जाता है और कालू कौवे की फसल को खाने लगता है।
अरे कालू जी, वो गधा किसका है जो हमारी फ़सल खा रहा है?
गधे को देखकर तो कालू कौवे का दिमाग खराब हो जाता है और वे काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है।
ये गधा मुफ़्त में मेरी फ़सल खाएगा, इसको तो मैं अभी बताता हूँ।
कालू कौवा जाता है और एक बड़े डंडे से उस गधे को मारने लगता है, पर वे भूखा होने की वजह से वहां से नहीं जाता और वे फसल को खाए जा रहा था।
अरे ये गधा तो जिद कर रहा है। अच्छा, ये गधा जिद्दी है तो मैं इससे ज्यादा जिद्दी हूँ। अब देखो मैं क्या करता हूँ।
कालू कौवा फिर अपने घर से एक बड़ी कुल्हाड़ी लेकर आता है और उस कुल्हाड़ी से बेचारे गधे की एक टांग काट देता है। गधा तो बेचारा दर्द के मारे चीख रहा था। वहीं मीनू चिड़िया भी अपने गधे के साथ होता हुआ ये जुल्म देख लेती है।
कालू कौवे, मैं तो बस तुमसे यहाँ किसी काम से मिलने आई थी, पर अच्छा हुआ कि मैं यहाँ पर आ गई। तुमने ये क्या किया, मेरे गधे की टांग ही काट दी। कितने ज्यादा जालिम हो तुम। अरे इस बेचारे ने तुम्हारी जरा सी फसल ही तो खाई थी। ओए मीनू चिड़िया, मेरी फसल कोई सस्ती नहीं जो कोई भी आकर खा ले। चलो ले जाओ अपने इस लंगड़े गधे को यहाँ से। जालिम कहीं के, मैं तुम्हें अब छोड़ूँगी नहीं। मैं मिट्ठू महाराज के पास जाऊंगी और अपने गधे का बदला लेकर आऊंगी तुमसे।
मिट्ठू महाराज का नाम सुनकर कालू कौवा थोड़ा डर जाता है।
अरे अरे जाओ यहाँ से, मैं नहीं डरता किसी से भी। चलो रानी, चलते हैं यहाँ से, कहीं ऐसा ना हो कि मैं इसके गधे की दूसरी वाली टांग भी काट दूं।
मिट्ठू महाराज का नाम सुनकर कालू कौवा डर गया था। वे रानी कौवी को लेकर फौरन अपने घर चला जाता है।
मेरे प्यारे गधे, तुम परेशान ना हो, मैं अभी वैद्य जी को बुलाती हूँ, देखना वे तुम्हें ठीक कर देंगे।
मीनू चिड़िया जल्दी से उल्लू वैद्य जी को वहां पर बुलाती है और थोड़े ही देर में उल्लू वैद्य जी गधे के पांव पर अच्छे से पट्टी कर देते हैं।
मीनू चिड़िया, इस गधे को आराम आराम से ले जाओ और हाँ, इससे बिल्कुल भी काम न करवाना।
थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया उस गधे को लेकर वापस आ जाती है।
मामा, मुझे माफ कर दो, काश कि मैंने गधे को घास दे दी होती तो ये गधा कालू अंकल के खेत में ना जाता। नहीं मानो चिड़े, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। क्या हो गया अगर गधे ने थोड़ी सी घास खा ली तो? मैं छोड़ूंगी नहीं कालू कौवे को, अपने गधे का बदला उससे लेकर रहूंगी।
दूसरी तरफ रानी कौवी और कालू कौवा तो बहुत ज्यादा ही परेशान बैठे थे।
कालू जी, ये आपने क्या कर दिया? एक मासूम से जानवर पर इतना जुल्म किया, उसकी टांग ही काट दी। देखना, मिठू महाराज आपको नहीं छोड़ेंगे, वो आपसे बदला जरूर लेंगे। मैं तो कहती हूँ हम यहाँ से अभी के अभी भाग निकलते हैं। हाँ रानी, तुम ठीक कह रही हो, हमें अभी के अभी यहाँ से भाग ही जाना चाहिए।
बस फिर कालू कौवा और रानी कौवी कुछ दिनों के लिए अपने जंगल को छोड़कर चले जाते हैं।
वहीं दूसरी तरफ मीनू चिड़िया ने मिट्ठू महाराज को सब कुछ बता दिया था।
मैंने पता करवाया है मीनू चिड़िया, वे डरपोक कालू कौवा तो जंगल ही छोड़कर भाग गया, परंतु वो मुझसे नहीं बच सकता, मैं उसे कहीं से भी ढूंढ निकालूंगा। सैनिकों जाओ जल्दी, वे कालू कौवा ज्यादा दूर नहीं गया होगा। अड़ोस पड़ोस के सभी जंगलों में ये खबर फैला दो कि कालू कौवा जिस भी जंगल में आए वे जंगल के पक्षी कालू कौवे को हमारे हवाले कर दें।
बस फिर मिट्ठू महाराज के सैनिक अड़ोस पड़ोस के जंगलों की तरफ निकल जाते हैं।
महारानी जी, मैंने कल ही कालू कौवे और उसकी पत्नी रानी कौवी को हमारे जंगल में देखा है। सैनिक तुम जाओ जल्दी, कालू कौवे और रानी कौवी को जल्दी से पकड़कर मिट्ठू महाराज के हवाले कर दो, वे दोनों बहुत बड़े अपराधी हैं।
महारानी के हुक्म पर जग्गू सैनिक फौरन से चला जाता है। थोड़ी देर में जग्गू सैनिक कालू कौवे और रानी कौवे को पकड़ के मिट्ठू महाराज के पास लेकर आ जाता है।
मैंने तुमसे कहा था ना कालू कौवे, तुम मुझसे नहीं बच सकते, मैं तुमसे अपना बदला लेकर रहूंगी। माफ कर दे मिट्ठू महाराज, मुझे बस गुस्सा आ गया था, माफ कर दे, मुझसे गलती हो गई। गलती होती तो मैं तुम्हें कब का माफ कर देता, पर ये तुमने अपराध किया है, मैं तुम्हें सजा जरूर दूंगा।
फिर मिट्ठू महाराज के हुक्म पर उल्लू सैनिक ग्लैंडर मशीन लेकर आता है और उस ग्लैंडर मशीन से कालू कौवे की भी टांग काट देता है।
हाँ, मेरी टांग, मेरी टांग, मेरी टांग कट गई। हाँ, अब तुम्हें समझ आई होगी कि उस बेचारे गधे को भी कितना ज्यादा दर्द हुआ होगा। जाओ सैनिक, कालू कौवे के पांव पर पट्टी कर दो और इसे छोड़ दो।
इस तरह कालू कौवे को अपने जुर्म की सजा मिल जाती है और वे हमेशा हमेशा के लिए माजूर हो जाता है।